डीसी मोटर बल गुण या ऐठन यानी टॉर्क समीकरण। हम जानते हैं कि डीसी मोटर का आउटपुट मैकेनिकल पावर होती है, अतः हम एक पुली की कल्पना करेंगे। यह पुली मोटर की शाफ्ट पर लगी होती है। इस घिरनी का अर्धव्यास आर है। इस घिरनी पर एक बल F लग रहा है। सबसे पहले हम टॉर्क क्या होता है ये देख लेते हैं। टॉर्क वह बल जो किसी पिंड यानी कि बॉडी को उसके अक्ष के चारों ओर घुमाने का प्रयत्न करे, बल गुण कहलाता है। तो चित्र अनुसार <clears throat> हम एक घिरनी की कल्पना करते हैं। तो torque equal to F into R, T torque है न्यूटन मीटर में, आर पुली की रेडियस है मीटर में, एफ पुली की परिधि पर लगने वाला बल है न्यूटन में। अतः बल F द्वारा एक चक्कर में किया गया कार्य बराबर F into two pi R होगा, क्योंकि एक चक्कर equal to two pi R होता है। अतः एक सेकंड में किया गया कार्य F into two pi R N upon sixty newton metre per second. एक सेकंड में किया गया कार्य equal to F into two pi R N upon sixty joule per second होगा, जहां एन चक्रों की संख्या है आर पी एम में। अतः कार्य per second equal to two pi N T upon sixty, क्योंकि T equal to F into R है।
यह कार्य मोटर में विकसित विद्युत शक्ति के कारण ही होता है, परंतु मोटर के आर्मेचर में विकसित शक्ति equal to back EMF into armature current होगा। अतः two pi N T upon sixty equal to E B I A होगा। इसलिए two pi N T upon sixty equal to E B का मान इसमें रखने पर pi Z N P upon sixty A I A होगा। Torque T equal to pi Z P I A upon two pi A newton metre होगा। T equal to zero point one five nine phi Z I A P upon A newton metre होगा। Torque equal to zero point one five nine five Z I A P upon A into one upon nine point eight one kilogram metre होगा। Torque equal to zero point zero one six two five Z I A P upon A kilogram metre होगा। Thank you.